आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
मरीज की जिंदगी दांव पर लगाकर बिना मानक पूरे किए सड़कों पर दौड़ने वाली एंबुलेंस पर अब स्वास्थ्य विभाग की पैनी नजर है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी अरुण श्रीवास्तव ने बताया कि स्वास्थ्य विभाग की टीमें लगातार ऐसी एंबुलेंस पर नजर बनाए हुए हैं, जो कि मानकों को ताक पर रखकर मरीजों की जिंदगी को खतरे में डाल रही हैं। इस दौरान मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने बायो वेस्ट मटेरियल को लेकर भी निजी अस्पतालों से जानकारी मांगी है।
आए दिन मिल रही एंबुलेंस की शिकायत को लेकर कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग बेहद गंभीर है। अगर बात करें स्वास्थ्य विभाग की तो स्वास्थ्य विभाग द्वारा हाल ही में एक बड़ी कार्रवाई एंबुलेंस पर की गई है। एंबुलेंसों को जांचा परखा जा रहा है, जिनमें खामियां मिल रही है उनके खिलाफ कार्रवाई की जा कार्रवाई की जा रही है। हमारे साथ इस समय मौजूद है मुख्य चिकित्सा अधिकारी अरुण अरुण श्रीवास्तव। आइए उनसे जानते हैं कि किस तरह की ये पूरी कार्रवाई की गई है।
हमारे यहाँ जो 108 और 102 की एंबुलेंस चल रही हैं, उसमें शिकायतें मिल रही थी कि जो व्यवस्थाएँ हैं थोड़ी ठीक नहीं है। वैसे तो हम लोग हर मंथ उनको चेकअप का चेक करके उनकी रिपोर्ट भेजते हैं, लेकिन इस बार एक अभियान चलाते हुए सभी चीज़ों पे विशेष ध्यान देते हुए हम लोग ने ये इसका सबको जांच कराई है। सारी एंबुलेंस की लगभग जांच हो रही है, रिपोर्ट कंपाइल हो रही है। अभी 40 से अधिक एंबुलेंस की हम लोग ने रिपोर्ट कंपाइल कर ली है, जिसमें करीब सात एंबुलेंस ऐसी आई हैं जिसमें काफ़ी थोड़ी सीट जैसे फटी मिलना या बैकलाइट का टूटा होना, इस तरह की थोड़ी सी दिक्कतें हैं। और 108 के जो नियंत्रक लोग हैं उनसे कह दिया गया है और उनको रिप्लेस करने के लिए इनको कह दिया गया है और वो उन्होंने एक्सेप्ट भी किया है कि उसको ये लोग अतिशीघ्र चेंज करा देंगे। और बाकी जहाँ तक कि मेडिकल किट्स का, ऑक्सीजन का, अम्बू बैग का और बाकी जो आवश्यक सामग्री है, इनके संसाधन हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित कर दी गई है। जो थोड़ी बहुत कमी थी उनको भी हम लोग ने पूरा कर लिया है। और अब एंबुलेंस में इस तरह की कोई भी मेजर कमी न हो पाए, इसलिए हम इसको स्ट्रिक्टली हर महीने इसका परीक्षण करते रहेंगे और जिससे कि इस तरह की कोई भी शिकायत भविष्य में ना आए।
सर, मानक क्या है एंबुलेंस के, क्या क्या चीज़ें उसके अंदर होनी चाहिए और अगर कोई चीज़ की कमी है तो जो मरीज है या मरीज की तीमारदार है वो किन से संपर्क कर सकते हैं?
देखिए, बेसिक लाइफ सेविंग की जो भी आवश्यकता है, जैसे इमरजेंसी ट्रे का होना, जो इमरजेंसी में ड्रग्स की आवश्यकता होती है उनका होना, ऑक्सीजन का होना और साथ में एक स्ट्रेचर का होना, ये सब चीज़ें बेसिक नेसेसिटी है। उसके बाद जो मरीज़ की लेटने की व्यवस्था हो, ये सारी चीज़ें उसमें अनिवार्य रूप से होनी चाहिए।
कोविड नाइन्टीन का खौफ जो है वो ख़त्म होता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही अगर ताज़ा मामलों की बात करें, मुश्किल से अब सात या आठ एक्टिव केस हैं, तो अभी उस पर क्या कुछ कहना है, किस तरह की तैयारियां हैं?
देखिए, अभी भी अगर आप देखें तो देश में करीब इकतालीस जनपद ऐसे हैं जहाँ पे एक्टिव केस अच्छी मात्रा में है। ये अच्छा है, सौभाग्य है हम लोग का कि इस समय हम लोग काफ़ी एक्टिव केसेस हम लोग काफ़ी नियंत्रित हैं और कम भी हैं। पॉजिटिव पॉजिटिविटी लगभग शून्य के करीब आ रही है। आ, क, कल जैसे चार केस थे, आज भी मेरे ख्याल से एक के आसपास होंगे। तो इस इसको देखते हुए ये आवश्यक है कि हम लोग अभी भी सावधान रहें, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं ये वाइल्ड वायरस है और ये वाइल्ड वायरस दो ही तीन चीज़ें हैं जिससे ये नियंत्रित होता है। वो है सिर्फ इम्यूनिटी, और दो तरह से होता है, या तो हमें इन्फेक्शन हो गया हो उसकी वजह से एंटीबॉडीज़ बन जाती हैं, या दूसरा वैक्सीनेशन। हमारे जनपद में जो दिक्कत है वो सिर्फ यही है कि हम लोग ने फर्स्ट डोज तो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर ली है, सेकंड डोज अभी कहीं ना कहीं, चाहे वो पंद्रह से सत्रह वर्ष के हों, चाहे वो साठ के अबव हों, चाहे वो अठारह से पैंतालीस वर्ष का ग्रुप हो, ये सभी लोग सेकंड डोज में अभी काफ़ी पीछे हैं और ये पीछे हम लोग हम लोग को हमेशा एक रिस्क पे रखता है।
अगर बात करें बायो बेस्ड मटेरियल को लेकर, कहीं ना कहीं विभाग गंभीर है, किस तरह की अब तैयारियाँ हैं, किस तरह की कार्रवाई के मूड में है?
देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि ताज नगरी है आगरा में, प्रदूषण एक बहुत इम्पॉर्टेंट मुद्दा है यहाँ के लिए। बायोमेडिकल वेस्ट के लेके हम लोग जैसे कि जो हम लोग की बैठकें मंडलायुक्त महोदय द्वारा निर्देशित भी किया गया है, इसमें हम प्रदूषण अधिकारी द्वारा लगातार निरीक्षण भी किया जा रहा है। अब चूँकि कुछ चिकित्सालयों से ये शिकायतें मिल रही थी कि वो लोग अपना बायो मेडिकल वेस्ट जो है वो पब्लिक एरिया में छोड़ रहे हैं और कुछ जगह ये देखे भी गए हैं। इसको देखते हुए ये लगातार निगरानी की जा रही है कि ये जो चिकित्सालय हैं ये अपना कितना बायो वेस्ट मटेरियल जो भी कॉन्ट्रैक्ट एजेंसी है उसको दे रहे हैं, कितना उनका नियमित भुगतान कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। क्योंकि अगर वो वहाँ काम नहीं करेंगे तो वो बायो वेस्ट मटेरियल ऑब्वियसली वो पब्लिक में आएगा, जो कि हमारे लिए हार्मफुल होगा। इसलिए इनके ऊपर जो भी इस तरह करता पाया जाएगा उसके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
तो ये थे हमारे साथ मुख्य चिकित्सा अधिकारी अरुण श्रीवास्तव, जिन्होंने एंबुलेंस की कार्रवाई पर जानकारी दी, साथ ही बायो बेस्ड मटेरियल को लेकर भी अपनी जो राय है वो भी दी। साथ ही जो अस्पताल हैं, जो निजी अस्पताल हैं, उनसे भी अपील की कि वो बायो बेस्ड मटेरियल को जो सिस्टम है उसके हिसाब से ही बेस करें और उसको उसका उसको कहीं ना कहीं सही जगह पे पहुंचाएं। साथ ही अगर बात करें कोविड नाइन्टीन को लेकर, एक्टिव केस की संख्या सात या आठ के आसपास है, लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी सभी को सावधान रहने की ज़रूरत है। होली का त्यौहार नज़दीक है, लोगों को फिर भी होली के त्यौहार पर भी सामाजिक दूरी का पालन करते हुए मास्क लगाना बेहद ज़रूरी बताया है। अगर बात करें वैक्सीनेशन को लेकर, वैक्सीनेशन कार्य तेज़ी तेज़ रफ्तार से चल रहा है। ऐसे में ज़रूरी है कि युवा जो है आगे बढ़ चढ़कर अपना वैक्सीनेशन कराएं। साथ ही जिनकी सेकेंड डोज रह गई है या जिनकी बूस्टर डोज रह गई है उसको लगाने की भी अपील मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा की गई है। अपने साथी राजीव के साथ अनिल कुमार सिंह, Sea News Agra.